अगर दो parallel wires हैं जिनमें current flow किया जाता है तो उनके बीच में magnetic force लगेगा जैसे पहले wire में current है I1, second wire में current है I2 तो क्योंकि एक दूसरे के magnetic field में रखे हुए होंगे पहले wire का magnetic field है उसमें second wire रखा होगा second wire जो magnetic field produce करेगा उसमें first wire रखा होगा तो दोनों पे magnetic force लगेगा पहला जो wire है उसकी unit length पे लगने वाले force का formula है था mu naught I1 I2 upon 2 pi r और यही formula second wire के लिए था तो इससे एक result बना कि दोनों wires में चाहिए अलगलग current flow हो रहा हो लेकिन इन दोनों पे force बराबर लगेगा direction क्या होगी force की अगर same direction में current है दोनों wires में तो क्या होगा दोनों की बीच में attraction force लगेगा अगर दोनों wires में opposite direction में current है तब repulsion force लगेगा दोनों wires एक दूसरे से repel होते वे दिखाई देंगे आपको